बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे corrosion. Corrosion किसे कहते हैं, rusting of iron क्या होती है, rusting of iron की chemistry क्या है, corrosion और rusting में डिफरेंस क्या है। हम बेसिकली कहते हैं कि corrosion और rusting, इसमें बेसिकली डिफरेंस क्या है, ये हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। ये वीडियो देखने के बाद आपको ना सिर्फ corrosion और rusting के कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे, बल्कि आपको हम यही भी याद करवा के जाएंगे। तवज्जो आप हमें दीजिएगा, गारंटी हम आपको देते हैं याद करवाने की। तो शुरू करते हैं अपने आज की वीडियो corrosion से। तो जो आम लोग होते हैं वो corrosion को कंपेयर करते हैं rusting से। वो rusting को बेसिकली हमारे पास कहते हैं, rusting को वो कहते हैं corrosion. देखिए ये दोनों हम कह सकते हैं कि ये एक दोनों एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं। अगर इन दोनों की अगर हम माना कर लें तो जंग लग जाने को हम कहते हैं corrosion. जब किसी आयरन को या किसी लोहे को मतलब आ, जंग लग जाता है तो उसको हम कहते हैं rusting या corrosion. लेकिन इसमें मेन डिफरेंस ये है कि ये जो corrosion है ये जनरल टर्म है, ये हम आम तौर पर यूज़ करते हैं, it is a general term. While rusting जो होती है वो स्पेसिफिकली हमारे पास यूज़ होती है आयरन के लिए। अगर corrosion की हम डिफिनीशन कर लें तो it is the deterioration of substances और its properties because of its reaction with environment is called corrosion. Corrosion की अगर हम डिफिनीशन करें तो the deterioration of substances, deterioration of substances or its properties, its properties because of, because of reaction with environment is called corrosion. ये सब्सटेंसेस हमारे पास जनरली होते हैं मेटल्स। तो corrosion हमारे पास ये corrosion की कॉमन डिफिनीशन हो गई। डिटेरिएशन बेसिकली हम कहते हैं जब किसी सब्सटेंस की प्रॉपर्टीज़ हमारे पास हाई लेवल से लो लेवल पर आ जाती है, कोई सब्सटेंस हमारे पास ख़राब हो जाता है तो उसको हम कहते हैं कि ये सब्सटेंस डिटेरिएट हो गया। सो डिटेरिएशन ऑफ सब्सटेंसेस, किसी सब्सटेंसेस किसी चीज़ के ख़राब हो जाना, किसी चीज़ के का ख़राब हो जाना, किसी चीज़ का प्रॉपर्टी, किसी चीज़ की प्रॉपर्टीज़ ख़राब हो जाना, मतलब हाई लेवल से हाई क्वालिटी से लो क्वालिटी पर आ जाना, इसको हम कहते हैं deterioration. The deterioration of substances or its properties because of reaction with environment is called corrosion. जब ये सब्सटेंस स्पेशली मेटल्स हमारे पास एनवायरनमेंट के साथ रिएक्ट कर लेते हैं और मेटल्स हमारे पास ख़राब हो जाते हैं तो इसको हम कहते हैं corrosion. अब अगर वो मेटल हमारे पास आयरन है और वो एनवायरनमेंट के साथ रिएक्ट करके ख़राब हो रहा है तो इसको हम कहेंगे rusting. आई होप आपको rusting और corrosion के दरमियान डिफरेंस समझ आ गया होगा। अगर हम इसकी स्पेसिफिक डिफिनीशन करें तो the slow and continuous eating away of metals by environment और सराउंडिंग। द स्लो, अगर इसके अगर और corrosion की एक और डिफिनीशन अगर हम करें, the slow and continuous, continuous eating away of metals by environment or surrounding is called corrosion. The slow and continuous eating away of metals, मतलब स्लो और ग्रेजुअली हमारे पास एनवायरनमेंट में या सराउंडिंग में जब हमारे पास मेटल्स ख़राब हो जाते हैं तो इसको हम कहते हैं corrosion. अब अगर उस वो मेटल हमारे पास आयरन है तो इसको हम कहते हैं rusting. तो बेसिकली आपको rusting और corrosion के दरमियान डिफरेंस पता चल गया कि corrosion हमारे पास जनरल टर्म है और rusting हमारे पास स्पेसिफिक टर्म है जो स्पेशली हम यूज़ करते हैं आयरन के लिए। अच्छा, अब आते हैं rusting की तरफ कि rusting हमारे पास क्या है। What is the rusting of iron? So the corrosion of iron is commonly known as rusting. Corrosion, corrosion of iron is commonly known as rusting. Iron को जब हम जंग लग जाता है तो इसको हम कहते हैं rusting. अच्छा, अब इसकी नेसेसरी कंडीशंस क्या है हमारे पास? एक नेसेसरी कंडीशंस ये हमारे पास बेसिकली होगा कब, ये rusting हमारे पास कब होगी? तो इसकी जो मेन कंडीशन है जो ज़रूरी है rusting के लिए वो है हमारे पास मॉइस्चर, मॉइस्चर इन एयर। मतलब मॉइस्चर हमारे पास एयर में हमारे पास वाटर मॉलिक्यूल प्रेजेंट होंगे। अगर हमारे पास एयर में वाटर मॉलिक्यूल्स ना हो या वाटर में हमारे पास एयर ना हो तब हमारे पास rusting का फिनोमिना नहीं होगा। The necessary condition for rusting is the moisture in air. हमारे पास पानी, हवा में पानी या पानी के जो, अ, मॉलिक्यूल्स हैं वो होंगे। अगर हमारे पास हवा में पानी के मॉलिक्यूल्स ना हो या पानी के मॉलिक्यूल्स में हमारे पास हवा ना हो तो हमारे पास rusting वाला फिनोमिना नहीं होगा।
ये कंडीशन इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमारे पास ये जो आयरन होता है ये हमारे पास रिएक्ट कर लेता है वाटर मॉलिक्यूल के साथ, एच टू ओ के साथ, और ऑक्सीजन जो हमारे पास एयर में प्रेजेंट होता है उनके साथ ये रिएक्ट कर लेता है और हमारे पास बना लेता है hydrated ferric oxide, hydrated F E two O three and X H two O. This is hydrated ferric oxide. तो हमारे पास अगर हमारे पास हवा में वाटर मॉलिक्यूल्स ना हो या वाटर मॉलिक्यूल में हमारे पास हवा ना हो तो हमारे पास rusting वाला फिनोमिना नहीं होगा। इसलिए necessary condition for, uh, rusting is moisture in air. Okay, I hope आपको rusting और rusting की नेसेसरी कंडीशंस पता चल गई होंगी। अब आते हैं rusting की chemistry की तरफ कि rusting की chemistry किस तरह होती है। What is the chemistry of rusting? मतलब हमारे पास rusting में किस तरह के रिएक्शंस होते हैं, rusting का मैकेनिज्म क्या है। तो बेसिकली rusting जो बेसिकली हमारे पास आयरन में स्टार्ट होती है वो होती है जब आयरन में हमारे पास डेंट्स या स्टेन्स आ जाए, हमारे पास आयरन में सुराख आ जाए या हमारे पास आयरन पर दाग लग जाए, तब उस जगह से, उस सुराख से या वो जो गड़ा बना हुआ है या वो जो दाग लगा हुआ है आयरन पे, वहाँ से हमारे पास rusting स्टार्ट हो जाती है। तो जो हमारे पास rusting स्टार्ट होती है, अब ये हमारे पास डेंट्स इन, आ, हम कह सकते हैं कि ये एक आयरन, आयरन है, ये एक आयरन शीट है। अब इस आयरन की शीट के ये सरफेस पर हमारे पास क्या बना हुआ है, गड़ा बना हुआ है, डेंट बना हुआ है। या यहाँ पर लेट सपोज हमारे पास स्टेन, दाग लग गया है यहाँ पे, तो यह, ये वाला फिनोमिना कहाँ से स्टार्ट होगा, rusting वाला फिनोमिना, ये डेंट्स या स्टेन्स से, सुराख हो या आयरन पर जब सुराख हो जाए या दाग लग जाए, उस एरिया पे हमारे पास rusting वाला फिनोमिना स्टार्ट होगा। सो डेंट्स एंड जो स्टेन्स होते हैं हमारे पास, दाग वगैरह, यहाँ से हमारे पास rusting शुरू हो जाती है। It is basically a site for reaction. ये साइट प्रोवाइड कर देते हैं किस चीज़ के लिए, रिएक्शन के लिए। और ये डेंट्स एंड स्टेन्स एक्ट करते हैं एज एनोड। अब बताता हूं कि कैसे। लेट सपोज ये बन गया हमारे पास एक आयरन शीट है, ये यहाँ पर इस पर है ये डेंट, ओके। अब यहाँ पर ये एज एनोड एक्ट करेगा, इस पर रिएक्शन क्या होगा, इस वाले एरिया पर हमारे पास किस तरह का रिएक्शन होगा, एनोड। ये एज एनोड एक्ट करेगा और एनोड पर होती है हमारे पास ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन तो अगर ये एनोड एक्ट कर रहा है तो ये तो हमारे पास आयरन है, यहाँ पर हमारे पास आयरन मौजूद है और आयरन जब एज एनोड एक्ट करेगा तो ये अपने दो इलेक्ट्रॉन्स लॉस कर लेगा, इसमें ऑक्सीडेशन हो जाएगी और F E plus two plus two electron ये क्या कर लेगा, लॉस कर लेगा। अब ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स इसने लॉस किए हैं ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स हमारे पास सरफेस पे आ जाएंगे। यहाँ पर लेट सपोज ये रिएक्शन हो गया, ये रिएक्शन हमारे पास हो गया, एफ ई प्लस टू बन गया और टू इलेक्ट्रॉन्स इसने लॉस कर लिए। अब ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये मूवमेंट करके इस सरफेस पे आ जाएंगे। जब ये इलेक्ट्रॉन्स इस सरफेस पे आ जाएंगे तो ये सरफेस एक्ट करेगा, ये वाला जो सरफेस है ये एज अ कैथोड एक्ट करेगा। This side will act as a cathode. अब यहाँ पर ये सरफेस पर आ गया, सरफेस पे हमारे पास क्या है, एयर मौजूद है और मॉइस्चर मौजूद है। लेट सपोज ये एक ड्रॉप ऑफ वाटर है ये, और ये ऊपर हमारे पास एयर है, तो ड्रॉप ऑफ वाटर में हमारे पास क्या प्रेजेंट होगा, H two O. Basically drop of water हमारे पास बना एच टू ओ से होता है, और एयर में हमारे पास क्या प्रेजेंट होगा, ऑक्सीजन। अब ये ऑक्सीजन और वाटर, ये जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे मूव हुआ है इस सरफेस पे, ये इसके साथ रिएक्ट कर लेंगे, ये इलेक्ट्रॉन्स के इस इलेक्ट्रॉन्स के साथ रिएक्ट कर लेंगे तो हमारे पास बना लेंगे H two O and oxygen which is moisture and air. जब ये हमारे पास इस इलेक्ट्रॉन्स के साथ रिएक्ट कर लेंगे तो हमारे पास बना लेंगे four O H negative ions, four hydroxyl ions बना लेंगे हमारे पास। अब यहाँ पर एफ ई प्लस टू बना है एनोड पर, तो ये एफ ई प्लस टू फर्दर एक इलेक्ट्रॉन लॉस कर लेगा और एफ ई प्लस टू से कन्वर्ट होके एफ ई प्लस थ्री में कन्वर्ट हो जाएगा और एक इलेक्ट्रॉन लॉस कर लेगा। अच्छा, अब ये F E plus three, F E plus three iron जिसने तीन इलेक्ट्रॉन लॉस किए हैं, F E plus three, three O H minus ions के साथ रिएक्ट कर लेगा और बना लेगा एफ ई ओ एच थ्री। तो ये बेसिकली हमारे पास क्या है, it is called रस्ट। हमारे पास रस्ट बन गया, मुबारक हो। ये हमारे पास प्रोसेस किस तरह हुआ? ये एक डेंट था, इस डेंट की वजह से हमारे पास यहाँ पे ऑक्सीडेशन हुई, ऑक्सीडेशन हुई, इस ये डेंट एज एनोड एक्ट कर रहा था, इलेक्ट्रॉन लॉस होके सरफेस पे आ गए। यहाँ पर सरफेस एज ए कैथोड एक्ट करेगा। अब सरफेस पर हमारे पास खुला सरफेस है, सरफेस पे हमारे पास मॉइस्चर है और वाटर एयर प्रेजेंट है हमारे पास। तो ये इलेक्ट्रॉन्स हमारे पास वाटर और ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके ओ एच माइनस आयन बना लेंगे। अब वो ओ एच माइनस आयन्स हमारे पास इस आयरन के साथ रिएक्ट कर लेंगे एंड एफ ई ओ एच थ्री बना लेंगे, जिसको हम कहते हैं रस्ट, जंग। इस प्रोसेस को बेसिकली हम कहते हैं rusting of iron. I hope आपको समझ आ गया होगा। अभी भी समझ नहीं आया तो कमेंट सेक्शन में पूछ ले, हम आपकी खिदमत के लिए हाज़िर हैं। बाकी हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, दिलों का ख्याल रखें, खुशियाँ बांटें। अल्लाह हाफिज़।